पिहार प्रारंबिक सिख्षक बहाली प्रकिडिया से जुरू ही काफी महत्पून अपडेट आप सभी अभ्यार्थियों के लिए निकल कर आ रही है कि एक लाग सिख्षक नियोजन का नया सेड्यूल इसी महीने में जारी होगी जिहां दोस्तों प्रात्मिक सिख्षा निर्द किया जाएगा इससे पहले सिख्षा विभाग विभीन तकनीकी मुद्दो पर विसलेशन भी करेगा इसके लिए बित विभाग की राय भी ली जा सकती है प्रात्मिक सिख्षा निर्देशक डॉक्टर रंजीत कुमार शिंग ने साफ कर दिया है कि एन आई वेस डियलेट व अगदो पर निर्ने लेने के बाद बहाली के लिए नए सेडियूल जो है जाड़ी कर दिया जाएगा यह स्टेटमेंट जो दी गई है और कहीं जा रही है दोस्तों यह कहां तक सफल हो पाता है आने मारा समय ही बताएगा कि क्या होगा जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 2017 से ही यह स्टेटमेंट अभियर्थी सुन रहे हैं कि बिहार प्रारमिक सिक्षक बहाली प्रक्रिया पूर्ण होगी कब पूरा होगी इसको कोई नहीं जानता है सिर्फ और सिर्फ सिक्षा विभागी जानती है कि प्रारमिक सिक्षक बहाली प्रक्रिया संपर्ण कनारी है या अध में इसे लटका के रखना है ब्यार टीटी 2017 उत्तिन अभ्यर्थी जो है 2017 से ही इंतजार कर रहे हैं कि उनकी बहाली की प्रक्रिया संपन होगी यहां तक की अभ्यर्थियों के अंदोलन के बाद नियोजन के लिए आवेदन की भी प्रक्रिया संपन हो चुकी है जहां अभ्यर्थी ब्लॉक पंचायत घूम चुके हैं आवेदन कर चुके हैं और अब इनाइवेस डीलेट वाले अभ्यर्थियों को मौका देने के बाद बिहार सरकार सिक्षा विवाग जो है नई डेट निकालेगी और नई सेडियूल के हिसाब से आवेदन की प्रक्रिया संपन ह होगी जो काम पहले हो चुका है उस सारे चर्णों से अफिर से गुजरेगी कहीं न कहीं ये बहाली प्रक्रिया जो है अब डिले होगा संपन करने में अब समय लग जाएगी बिहार सरकार सिक्षा विवाग अभी भी का रही है कि कुछ अन्य तक्निकी मुद्दों पर बात ह होगी यह तक्निकी मुद्दा 2017 से ही चलती आ रही है लेकिन यह कभी भी एक से दो दिन में संपन नहीं होती है यह महीनों में कंभर्ट हो जाती है और सिक्षा विवाग जो स्टेटमेंट देती है वो कभी भी कहीं भी असपस्ट नहीं होती है और ससमय पूरा नहीं होता है अब आगे देखना होगा कि सिक्षा भी भाग कैसी गिंद डालती है बच्चे जो है चौका और छक्के लगाते हैं या क्रीन बोल्ड हो जाते हैं यानि कि कहीं कहीं कहा जा सकता है कि यह एक लाग बहाली पर क्रिया जो है चुनाबी मुद्दा तो है ही आप लोग जानते ही है एक लॉलीपॉप भी है और इसको 2017 से भी घुमाकर 2020 तक पहुचा दिया गया है और आज बच्चे जो है आवेदन करने के बाद नियोजन का इंतजार कर रहे हैं लेकिन अभी भी विभाग जो है तुरत एक्षन नहीं लेती है बहाली पक्रिया संपन कराने को लेकर अभी भी वित्सलेशन किया जा रहा है कब विस्लेशन होगा कब से डिल जाडी होगी कितने दिनों में संपन होगी अब बिहार सरकार सिक्षा विभाग के पाले में है कि इस को कैसे संपन करेगी क्यूंकि अब election भी सामने है नजीख है अगर बाली प्रक्रिया प्रस शंपन नहीं हो तो यह बाली प्रक्रिय Sind mill नजर लेकर प西एक दिन, लेकर ने का बीहार में さんको की बहाली हो रही हैँ लेकिन आज तक सकता यह इस सिखेख की बहाली नहीं हुई है 2017 के बाद और परते एक दिन आपको पेपर में देखने को मिलेगा कभी 32,000 कभी 37,000 कभी एक लाख कभी दो लाख कभी बहाली नहीं होगी इस तरह की अपडेट आप लोगों को देखने को मिलता है इस प्रकिरिया जो है कैसे संबब होगी कब तक होगी सेड्यूल कब तक निकल पन कराना अभ्यार्थी सभी चीज देख रहे हैं सभी उनके समक्ष असपस्थ है 2017 से अभ्यार्थी जो है सिक्षक नियोजन का इंतजार कर रहे हैं और बिहार सरकार सिक्षा विभाग जो है कोई भी असपस्थ साप सूत्री एक रननीती पर नहीं उतरती है और ना गाइड लेंज जाड़ी करती है